नया साल से पहले घर से निकाल दें ये वस्तुएँ, वरना पूरी साल रहेंगे कंगाल। नया साल आने का लोगों को बेसब्री से इंतजार रहता है। सभी की चाहत होती है कि नया साल में घर में माँ लक्ष्मी का वास रहे और सदैव आशीर्वाद बना रहे। इसके अलावा धन की कभी कमी न हो और धन दौलत में वृद्धि होती रहे। घर में सुख शांति बनी रहे और घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास रहे। वास्तुशास्त्र में बताया गया है कि अगर आपके घर में कोई भी अनावश्यक वस्तुएँ हैं या फिर फटी पुरानी कोई भी चीज़ है तो उसे नए साल से पहले घर से निकाल दें। नया साल शुरू होने में बस कुछ ही दिन शेष है। इस वीडियो में हम आपको यही बताएँगे कि नए साल शुरू होने से पहले घर से कौन सी वस्तुएँ निकाल देनी चाहिए जिससे धन दौलत में वृद्धि हो और घर में खुशियाँ बनी रहे। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि लक्ष्मी माता का आशीर्वाद आप पर बना रहे तो इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट बॉक्स में जय लक्ष्मी माता ज़रूर लिखें। आइए जानते हैं वास्तुशास्त्र के अनुसार नए साल के आगमन से पहले कौन सी चीज़ों को घर से बाहर कर देनी चाहिए। नंबर एक, अगर आपके घर में टूटा हुआ कांच है या फिर कोई टूटा हुआ शीशा है तो नए साल से पहले इसे घर से बाहर कर दें। वास्तुशास्त्र में ऐसा माना जाता है कि घर में टूटा हुआ कांच होने से घर में नकारात्मक ऊर्जा का वास होता है। नंबर दो, वास्तुशास्त्र में घड़ी का खास महत्व बताया गया है। अगर घर में खराब घड़ी है या फिर घड़ी टूट गई है या फिर घड़ी बहुत पुरानी हो गई है तो उसे नए साल से आगमन से पहले घर से बाहर कर दें, क्योंकि खराब घड़ी घर में होने से परिवार की सदस्यों की किस्मत पर बुरा असर पड़ता है और घर में नकारात्मक ऊर्जा का वास हो जाता है। नंबर तीन, वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में पेड़ पौधे का होना शुभ होता है। अगर आपके घर में कांटेदार पेड़ पौधे हैं तो उन्हें जल्द ही घर से बाहर कर दें, क्योंकि घर में कांटेदार पेड़ पौधे होने से आर्थिक संकट का सामना करना पड़ सकता है और वास्तुशास्त्र में ऐसे कांटेदार पेड़ पौधों को बहुत ही अशुभ माना जाता है। नंबर चार, अगर आपके मंदिर में भगवान की फटी पुरानी तस्वीर या फिर भगवान की खंडित मूर्ति है या फिर मूर्ति ज़्यादा पुरानी हो गई है तो उन्हें किसी तालाब या नदी में प्रवाहित कर दें। ऐसा माना जाता है कि खंडित मूर्ति का पूजा अर्चना करने से शुभ फल की प्राप्ति नहीं होती है और घर में खंडित मूर्ति रखने से परिवार की सदस्यों पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है और घर में आर्थिक हानि होती है। तो जितना जल्दी हो सके फटी पुरानी तस्वीर और खंडित मूर्तियों को तुरंत बदल दें। नंबर पाँच, अगर घर में लगाई हुई तुलसी सूख गई है या फिर मुरझा गई है तो इस पवित्र नदी में प्रवाहित कर दें, क्योंकि सूखी तुलसी आपकी आर्थिक स्थिति को दर्शाती है और साथ ही घर में नकारात्मक ऊर्जा का वास हो जाता है। नंबर छः, घर में अगर कबूतर ने घोंसला बना रखा है तो इसे भी तुरंत हटा दें, क्योंकि vastu Shastra में कबूतर के घोंसले को बहुत ही अशुभ माना गया है। इससे आर्थिक तरक्की में रुकावट आती है। तो जितना जल्दी हो सके कबूतर के घोंसलों को हटा दें। नंबर सात, फटे व पुराने कपड़े घर में हैं तो इसे हटा दें, क्योंकि यह शुक्र ग्रह को बर्बाद कर देता है। इससे जीवन में आर्थिक परेशानी शुरू हो जाती है। नंबर आठ, झाड़ू को लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। झाड़ू को कभी भी खड़ा करके नहीं रखना चाहिए। अगर आपके घर में टूटी फूटी हुई झाड़ू है, इसे तुरंत बदल दें। ऐसा न करने से परिवार के सदस्यों के बीच विश्वास कम हो जाता है और घर की सुख और शांति में बाधा पहुंचती है। इससे आपको वित्तीय हानि भी हो सकती है और घर में दरिद्रता का वास भी हो सकता है। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आज की जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक कर दें। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।